मटर की हरी फलियां देखकर हम सभी के मुँँ में पानी आ जाता है। उजादतर लोग सर्तियों की मौसम में हरी सबसी और स्नाक्स में मटर का उप्योग करते हैं। खास बात तो ये है कि मटर का इस्तमाल मुखे रूप से फिलर के रूप में ही किया जाता है। यानि किसी दूसरी सबसी या भोजन के साथ इसे मिला कर पकाया जाता है। इसलिए जादतर लोगों को ये भ्रह्म रहता है कि मटर सेल्फ स्वात बढ़ाने वाली सबसी है। और इसमें सेहत से जुड़े कोई खास कुड़ नहीं होती जबकि ऐसा बिलकुल नहीं है। जिया क्या आप जानते हैं कि मटर के दाने के अंदर किसी भी तरह की उठली या बीज नहीं होता है और ये पूरी तरह फाइबर से भरपोर होता है। इतना ही नहीं। आए आज की वीडियो में जानते हैं कि किन लोगों को सर्दी के मौसम में खास कर मटर का सेवन करना चाहिए। इतना ही नहीं। यदि आपकी हड्या कमजोर हैं तो आपको भी नियमत्रोप से मटर का सेवन जरूर करना चाहिए। चाहिए यहां नियमित रूप का ताथ पर यह है कि आप दिन में एक बार किसी भी समय मट्र खा सकते हैं मट्र में विटामिन के पाया जाता है और यह विटामिन हट्डियों का व्यास यानि की डेंस बनाये रखने में मदद करता है और उन्हें स्ट्रॉंग बनाता है शरीर मे विटामिन के की कमी हो जाए तो हड्डिया खोकली होने लगती है और औस्टरियो पुरोसिस की समस्या भी हो सकती है फलहाल इस वीडियो में तहीं और भी ऐसी वीडियो उसको देखने के लिए आप जोड़ रहिए बोल्ड स्काई के साथ नमस्कार